नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ट्रिक पॉइंट में। दोस्तों, आज मैं आप सबके सामने सभी राज्यों के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान को याद करने की वीडियो लेकर उपस्थित हुआ हूं, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे वह बैंक हो या एसएससी, सभी में यह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि आपको यह सब आसानी से याद हो सकें। और हाँ, अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद मैं इसका अगला पार्ट भी अपलोड कर दूंगा, जिससे कि हम लोग सभी राष्ट्रीय उद्यान को कंप्लीट कर सकें। तो देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, जो कि हरियाणा में स्थित है। याद करना है तो मैं आपको बता दूं कि सुल्तानपुर में एक सब छिपा हुआ है सुल्तान। आपने सलमान खान की सुल्तान मूवी तो देखी ही होगी, तो आपको पता होगा कि सुल्तान मूवी में जो सलमान खान है वह कहाँ से रहता है, हरियाणा से रहता है। पूरी की पूरी मूवी जो है वह हरियाणा से संबंधित है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, हरियाणा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि असम में स्थित है। याद करना है तो काजीरंगा में एक शब्द लिखा हुआ है काज। काज का मतलब क्या होता है, शादी या फिर मैरिज बोल सकते हैं। ठीक है, काज, शादी, मैरिज एक ही चीज़ होती है। और ये बोला जाता है कि जो मैरिज होती है वह आसमान से फिक्स होके आती है, यानी मैरिज की जो बात है वह भगवान पहले से ही फिक्स करके भेजते हैं कि किसकी मैरिज किसके साथ होगी। तो ऐसा कह सकते हैं कि काज यानी मैरिज आसमान से ही फिक्स होती है, तो आसमान से असम और काज से काजीरंगा। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, असम में। जिसको काज के बारे में नहीं पता है तो वह ऐसे याद कर सकता है कि काजीरंगा में सब छिपा हुआ है काजी रंग, यानी कोई बंदा पूछ रहा है कि काजी ये रंग कैसा है, तो सामने वाला क्या बोलेगा कि औसम है, यानी बहुत अच्छा है। तो औसम से असम। ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अगला है नेमेरी राष्ट्रीय उद्यान, जो कि असम में ही स्थित है। तो नेमेरी में अगर ने को हटा दें तो शब्द बचेगा मेरी। ठीक है, मेरी को कर लेते हैं याद करने के लिए मैरी, यानी शादी की बात हो रही है। और शादी कहाँ फिक्स होती है, आसमान में, तो आसमान से असम। ठीक है, तो नेमेरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है दोस्तों, असम में। अब अगला है मानस राष्ट्रीय उद्यान, जो कि असम में ही स्थित है। तो मानस, मानस से एक शब्द बना है रामचरितमानस। आपको पता है, और रामचरितमानस किसके लिए होता है, भगवान के लिए। और हिंदू मान्यताओं के अनुसार भगवान कहाँ वास करते हैं, आसमानों में, तो आसमान से असम। ठीक है, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि मानस राष्ट्रीय उद्यान भी असम में ही स्थित है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला है नमदफा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो अरुणाचल प्रदेश में एक शब्द लिखा हुआ है अरुण। अरुण को अगर थोड़ा सा अलग तरीके से लिखें तो अरुण में जो आर शब्द है उसको अल्फ़ाबेट का आर लिख लेते हैं। ठीक है, और फिर उसके बाद है ऊ, ऊ का यू कर लेते हैं और अणा का एन कर लेते हैं, तो हो जाएगा आर यू एन यानी रन। और अगर थोड़ा सा हिंदी तरीके से पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अरुण। अरुण से अरुणाचल प्रदेश। और नमदफा में शब्द लिखा हुआ है दफ़ा। दफ़ा होने की बात हो रही है, मतलब कोई व्यक्ति बोल रहा है गुस्से में कि यहाँ से दफ़ा हो जाओ वरना तुम्हारी खैर नहीं। तो अगर कोई ऐसा बोलेगा तो सामने वाला क्या करेगा, रन करके जल्दी से वहाँ से दफ़ा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके पिटने का भय है। तो दफ़ा हो गया रन करके, तो रन से हो गया अरुण अर्थात अरुणाचल प्रदेश, और दफ़ा से नमदफा राष्ट्रीय उद्यान। तो नमदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, याद रहेगा। अब अगला है पाकुई राष्ट्रीय उद्यान, जो कि अरुणाचल प्रदेश में ही स्थित है। तो सेम इसको भी अरुणाचल प्रदेश को याद करने के लिए अरुण को आर यू एन कर लेते हैं, ठीक है, यानी रन। और पाकुई को याद करने के लिए कर लेते हैं पकड़ो कोई, पाकुई पकड़ो कोई, दोनों एक दूसरे से मैच करते हैं। तो जाहिर सी बात है अगर कोई बंदा है वह चोरी करके भाग रहा है, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे कि पकड़ो कोई। अब कोई चोरी करेगा तो जाहिर सी बात है कि वह धीरे धीरे तो भागेगा नहीं, बल्कि रन करके भागेगा, तो रन से अरुणाचल प्रदेश और पकड़ो कोई से पाकुई। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि पाकुई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है नागार्जुन सागर श्रीशैलम राष्ट्रीय उद्यान, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। याद करना आसान है क्योंकि नागार्जुन में सब छिपा हुआ है अर्जुन, और अर्जुन से हम लोग सीधे महाभारत की तरफ चलते हैं, क्योंकि आपको पता है कि महाभारत के जो अर्जुन थे पांडवों में से एक, वह बहुत ही फेमस थे तीर चलाने के लिए। तो अगर महाभारत की तरफ चलें और आंध्र प्रदेश में अंधा सब छिपा हुआ है, तो सीधे महाभारत से संबंधित एक अंधे का पात्र हम लोगों को याद आता है, वह कौन थे? धृतराष्ट्र, जो कि दुर्योधन के पिता थे और वह अंधे थे। तो आप सिंपल से याद कर सकते हैं कि दोनों तरफ महाभारत के पात्र दिख रहे हैं, एक अंधे धृतराष्ट्र और दूसरे अर्जुन। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि नागार्जुन सागर श्रीशैलम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है अचानकमार राष्ट्रीय उद्यान, जो कि छत्तीसगढ़ में स्थित है। याद करना बहुत ही आसान है। अगर हम अचानकमार को थोड़ा सा अगर एक साथ चार वर्ड पढ़ें, यानी अचानक और लास्ट वाले दो वर्ड पढ़ें मार, तो हो जाएगा अचानक मार। यानी कोई व्यक्ति बोल रहा है कि किसी को अचानक मार, तो अगर किसी को अचानक मारा जाए तो जाहिर सी बात है कि उसको क्या होगा, क्षति होगी, यानी नुकसान होगा। अचानक मारने से दूसरे व्यक्ति को क्षति यानी नुकसान होगा, तो क्षति से छत्तीसगढ़ और अचानक मार से अचानकमार राष्ट्रीय उद्यान। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि अचानकमार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है उदंती सीता नदी राष्ट्रीय उद्यान, जो कि छत्तीसगढ़ में ही स्थित है। याद करने के दो तरीके हैं। पहला तो ऐसा याद कर सकते हैं कि सीता नदी में दो शब्द लिखे हैं, एक सीता और दूसरा नदी। तो याद करने के लिए ऐसा कह सकते थे कि कोई सीता है वह नदी में गिर गई है। अब सीता नदी में गिर गई है तो जाहिर सी बात है कि उसको कोई ना कोई क्षति हो सकती है। क्यों? क्योंकि गिरी है ना कि खुद कूदी है। कूदती तो उसको जाहिर सी बात है तैरना आता, तब वह कूदती तो उसको क्षति नहीं होती है, लेकिन सीता नदी में गिर गई है तो उसको क्षति हो सकती है। तो क्षति से छत्तीसगढ़ और सीता नदी से उदंती सीता नदी राष्ट्रीय उद्यान। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि उदंती सीता नदी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अगला है नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, जो कि बहुत ही फेमस है और आप सबको पता भी होगा कि यह कर्नाटक में स्थित है। याद करने के लिए नागरहोल को कर लेते हैं नगर और हॉल। हॉल मतलब सिनेमा हॉल की बात हो रही है। और कर्नाटक में एक सब छिपा हुआ है नाटक। तो नाटक पहले के टाइम पे कहाँ दिखाए जाते थे? रंगमंच में, या फिर ऐसा कहिए कि हॉल में, अर्थात सिनेमा हॉल में। तो नगर के सभी लोग हॉल में जाते थे क्या करने? नाटक देखने। तो नाटक से कर्नाटक और नगर और हॉल से नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। अब अगला है रंगनाथ राष्ट्रीय उद्यान, यह भी कर्नाटक में ही स्थित है। तो आपको पता है कि जो नाटक होता है वह कहाँ होता है? रंगमंच में, यानी नाटक जिस मंच में होता है उसको बोला जाता है रंगमंच। आपने हिंदी पढ़ी होगी तो आपको ये चीज़ पता होगी कि रंगमंच में नाटक किए जाते हैं। तो रंग से रंगनाथ और नाटक से कर्नाटक, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि रंगनाथ राष्ट्रीय उद्यान भी कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। अब अगला है दम्फा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि मिजोरम में स्थित है। तो मिजोरम में एक सब छिपा हुआ है रम, रम यानी शराब वाले रम की बात हो रही है, और दम्फा में सब छिपा हुआ है दम। तो ऐसा कह सकते हैं कि रम पीने से क्या होता है, कुछ देर के लिए दम आ जाती है, यानी ताकत आ जाती है। आप अगर पूछेंगे जो पीते हैं तो वो यही बोलेंगे कि रम पीने से कुछ टाइम के लिए ताकत आ जाती है, यानी सुस्ती जो है वह दूर हो जाती है। तो रम से दम आ गया, तो रम से मिजोरम और दम से दम्फा। तो दम्फा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है दोस्तों? मिजोरम में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान, जो कि झारखंड में स्थित है। याद करना है तो हजारीबाग में सब छिपा हुआ है हजार और बाग, बाग यानी गार्डन की बात हो रही है, यानी हजार बाग की बात हो रही है। और झारखंड में सब छिपा हुआ है झार, झार से कर लेते हैं झरना। तो झरना एक पानी का स्रोत है, तो जाहिर सी बात है कि पानी के स्रोत के आसपास ही बागों का निर्माण किया जाता है। यानी बाग कहाँ लगाए जाते हैं? जहाँ पानी का स्रोत हो या अर्थात पानी का साधन हो। जहाँ पानी का साधन नहीं होगा वहाँ बाग तैयार नहीं किए जा सकते। तो ऐसा कह सकते हैं कि झरने के आसपास अगर इंसान चाहे तो हज़ार से भी ज़्यादा बाग तैयार कर सकता है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? झारखंड में। इसको याद करने का दूसरा तरीका भी है, हजारीबाग में बाग सब छिपा हुआ है, बाग मतलब गार्डन की बात हो रही है, और झारखंड में सब छिपा हुआ है झाड़ी, क्योंकि आपको ये चीज़ पता होगी कि झारखंड को झाड़ियों का देश भी कहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि बाग में ज़रूरी नहीं कि पेड़ पौधे ही बसों, वहाँ पर झाड़ियाँ भी होती हैं। तो झाड़ियों से झारखंड, तो आप इसको दोनों तरीके से याद कर सकते हैं। अगला है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, जो कि छत्तीसगढ़ में स्थित है। याद करना है तो छत्तीसगढ़ में एक शब्द लिखा हुआ है थर्टी सिक्स, गढ़ मतलब राज्य की बात हो रही है, अर्थात थर्टी सिक्स राज्य या फिर राजा के जो राज्य होते हैं उनकी बात कर लेते हैं। और इंद्रावती में सब छिपा हुआ है इंद्र, इंद्र अर्थात भगवान के राजा यानी भगवान इंद्र की बात हो रही है। तो आपको पता है कि इंद्र भगवान जो हैं वह राजा ही हैं, तो जाहिर सी बात है कि उनके पास गढ़ की कमी नहीं होगी। तो गढ़ कितने होंगे उनके पास? एक नहीं बल्कि छत्तीसों गढ़ होंगे। तो छत्तीस और गढ़ से छत्तीस गढ़, और इंद्र की बात तो इंद्र से इंद्रावती। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है?
छत्तीसगढ़ में, ठीक है। कांवला राष्ट्रीय उद्यान जो कि तेलंगाना में स्थित है। तो तेलंगाना में एक शब्द लिखा हुआ है तेल और कांवला में सब छिपा हुआ है आंवला। आपको पता है कि आंवला का तेल भी होता है यानी ऑयल भी होता है, तो आंवला से हो गया कांवला राष्ट्रीय उद्यान और तेल से तेलंगाना। तो कांवला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है दोस्तों? तेलंगाना में, ठीक है। अब अगला है किश्तवाड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो किश्तवाड़ा में एक शब्द लिखा हुआ है किश्त, ठीक है, और कश्मीर में शब्द लिखा हुआ है काश अमीर। कोई भी व्यक्ति है जो कि किस्त पे कर रहा है और उसके मन में हमेशा चलता रहता है कि काश वह अमीर होता तो वह रोज़ रोज़ इस किस्त के चक्कर में नहीं पड़ता और वह इकट्ठे ही पैसे जमा कर देता, है ना। हर व्यक्ति यही चाहता है जो कि किस्त जमा करता है वह यही सोचता रहता है कि काश वो अमीर होता और वह किस्त की जगह इकट्ठे ही पैसे जमा कर देता। तो काश और अमीर से कश्मीर यानी जम्मू कश्मीर और किस्त से किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट है भगवान महावीर उद्यान जो कि गोवा में स्थित है। याद करना आसान है क्योंकि अगर मैं आपसे पूछूं कि महावीर जी भगवान कब बने तो आप बोलोगे जब वह संसारिक मोहमाया को त्याग कर वन चले गए तब वह भगवान बने। जाहिर सी बात है तभी उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था जब वह संसारिक मोहमाया को त्याग कर वन चले गए थे। तो ऐसा कह सकते हैं कि जब महावीर जी गो हुए वन के लिए यानी गो वन, तब उनको क्या प्राप्त हुआ? ज्ञान प्राप्त हुआ और वह भगवान बने। तो गो वन से हो गया गोवा। और आप ऐसे याद कर सकते हैं महावीर और भगवान से कि भगवान महावीर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? गोवा में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला है नोगर वाइलेम अभ्यारण्य जो कि मेघालय में स्थित है। तो मेघालय में शब्द लिखा हुआ है घालय लास्ट में, ठीक है, मे के बाद। तो घालय को याद करने के लिए कर लेते हैं घायल, ठीक है, ला को या की जगह और या को ला की जगह कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा? घायल। और नोगर वाइलेम में एक शब्द लिखा हुआ है नोग, याद करने के लिए कर लेते हैं नाग। तो जाहिर सी बात है अगर किसी को नाग डस लेगा तो क्या हो जाएगा? घायल हो जाएगा, ठीक है। तो घायल से मेघालय और नाग से नोगर वाइलेम अभ्यारण्य। तो नोगर वाइलेम अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? मेघालय में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट है सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है। याद करना है तो पश्चिम में सब छिपा हुआ है पक्षी, ठीक है, पश्चिम पक्षी, और सुंदरवन में लिखा हुआ है सुंदर और वन, यानी वन क्या है? सुंदर है। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि कोई भी वन है वह बहुत सुंदर है, मतलब उस वन में क्या है, बहुत सारे फूल लगे हुए हैं, फल लगे हुए हैं, मतलब पूरी टाइम उसमें हरियाली रही आती है। तो वन देखने में कैसा है? बहुत ज़्यादा सुंदर है। तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पे पशु पक्षियों की कमी नहीं होगी, बहुत ज़्यादा पशु पक्षी भी होंगे। तो पक्षी से क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। तो सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? पश्चिम बंगाल में, क्योंकि जो वन सुंदर होगा वहाँ पे पक्षी बहुत ज़्यादा मात्रा में पेड़ पौधों में पाए जाएंगे, क्योंकि पक्षियों का भोजन क्या है? फल है, और फल मिलेगा तो वो वहाँ रहेंगे ही, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब अगला है रोहिला राष्ट्रीय उद्यान, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है। वैसे अगर आपको दर्रा याद है, क्योंकि दर्रे की वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है, तो अगर आपको दर्रा याद है तो सिंपल सा आपको पता है कि रोहिला दर्रा कहाँ स्थित है, हिमाचल प्रदेश में। और अगर आपने दर्रे वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको यहाँ भी याद करवा देता हूँ। रोहिला में शब्द लिखा हुआ है रोवेला, यानी रोने की बात हो रही है, ठीक है। और अगर कोई बच्चा रोता है तो चुप कैसे होता है? माँ के आंचल में, तो माँ के आंचल से हो गया हिमाचल, क्योंकि हिमाचल में ही के बाद शब्द क्या लिखा हुआ है, माँ और आंचल। तो माँ के आंचल में बच्चा चुप हो गया क्योंकि पहले बच्चा क्या कर रहा था, रो रहा था। तो रोहिला से रोहिला राष्ट्रीय उद्यान, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि रोहिला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला है पाखुई वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो पाखुई में शब्द लिखा हुआ है पंख और उड़ी, ठीक है। पाखुई पंख उड़ी, कोई भी व्यक्ति बोल रहा है कि पंख है तो उड़ो। और अरुणाचल प्रदेश में भी आके बाद शब्द क्या लिखा हुआ है, अरे उड़ चल, ठीक है। अरुणाचल अरे उड़ चल, तो पंख होगा तभी तो उड़ेगा। तो आप सिंपल से याद कर सकते हैं कि पाखुई वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, अरुणाचल प्रदेश में, क्योंकि जब तक पंख नहीं है तब तक कोई भी पक्षी नहीं उड़ चलेगा, उड़ेगा तभी जब उसके पास पंख होगा, ठीक है। तो याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। हमारे सामने अगला पॉइंट है नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, जो कि कर्नाटक में स्थित है। तो नागरहोल को याद करने के लिए कर लेते हैं नगर और हॉल, यानी नगर में क्या है, सिनेमा हॉल है। तो जाहिर सी बात है सिनेमा हॉल है तो वहाँ पर नाटक भी चलेंगे और सिनेमा भी लगी रहेगी। यानी नगर के हॉल में क्या होता है, कभी-कभी नाटक भी होता है और कभी-कभी सिनेमा भी लगता है। तो नाटक से क्या हो गया, कर्नाटक। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। और इससे पहले एक था नोगर वाइलेम राष्ट्रीय उद्यान, तो उसको हम लोगों ने नाग से याद किया था कि नाग अगर किसी को काटता है तो क्या हो जाएगा, लोग घायल हो जाएंगे, ठीक है। तो घायल से मेघालय। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, तो वह स्थित है जम्मू कश्मीर में। तो दचीगाम में एक शब्द लिखा हुआ है गम। गम यहाँ पर कौन से गम की बात हो रही है, च्युइंगम की बात हो रही है, ठीक है। याद करने के लिए यहाँ पर गम को कर लेते हैं च्युइंगम। तो अगर कोई भी स्थान है वहाँ पर च्युइंगम चिपका दिया जाए तो क्या होगा कि कोई भी व्यक्ति अगर उसमें बैठ गया तो जाहिर सी बात है कि वह जाम हो जाएगा। बहुत ज़्यादा च्युइंगम अगर कहीं पे चिपका हो और कोई व्यक्ति उसमें आके बैठ जाए तो वो जाम हो जाएगा। तो जाम से जम्मू कश्मीर और चिंगम से दचीगाम, ठीक है, क्योंकि चिंगम में दा चिंगम शब्द छिपा हुआ है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, जम्मू कश्मीर में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, साथ ही साथ बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। तो बांधव को याद करने के लिए कर लेते हैं माधव। माधव किसका नाम है, भगवान कृष्ण का ही नाम है, और कान्हा भी भगवान कृष्ण का ही नाम है। तो भगवान कृष्ण कहाँ वास करते हैं, हमारे मन में, यानी हमारे हृदय में। और आपको पता है कि हृदय प्रदेश किसको बोलते हैं, मध्य प्रदेश को। तो माधवगढ़ सॉरी बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है पेरियर अभ्यारण्य, साथ ही पराम्बिकुलम अभ्यारण्य। ये दोनों अभ्यारण्य स्थित हैं केरल में। तो पेरियर में शब्द लिखा हुआ है पेरना और पराम्बिकुलम में भी पेरा शब्द छिपा हुआ है, ठीक है। तो दोनों को मैच कर लेते हैं कि दोनों में शब्द लिखा हुआ है पेरना, ठीक है। पेरने वाली बात हो रही है और आपको पता है कि फल को कैसे जूस निकालते हैं उसका, उसको पेर के, यानी जब तक फल को नहीं पेरते हैं तो जूस नहीं निकलता है। ठीक ऐसे ही करेले का भी जूस होता है जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है शरीर के लिए। तो करेले को भी क्या करते हैं, उसका जूस निकालने के लिए उसको पेरते हैं। तो पेरने से पेरियर और साथ ही पराम्बिकुलम राष्ट्रीय उद्यान और करेले से केरला, तो दोनों राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित हैं? केरला में, ठीक है। अब अगला है मुदुमलाई राष्ट्रीय अभ्यारण्य जो कि तमिलनाडु में स्थित है। साथ ही साथ अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान भी तमिलनाडु में ही स्थित है। तो तमिलनाडु में ता के बाद शब्द लिखा हुआ है मिलना, ठीक है। और मुदुमलाई या फिर अन्नामलाई में मुदु और अन्ना शब्द को हटा दें तो शब्द क्या मिलेगा? मलाई। मलाई को याद करने के लिए कर लेते हैं मिल आई, ठीक है। यानी यहाँ भी मिलना शब्द लिखा हुआ है, तमिलनाडु में भी मिलना शब्द लिखा हुआ है। तो मिल आई और मिलना, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि मुदुमलाई और अन्नामलाई कहाँ स्थित हैं? तमिलनाडु में। अब अगला पॉइंट है हमारे सामने वेदांतगल अभ्यारण्य जो कि तमिलनाडु में ही स्थित है। तो वेदांतगल में एक शब्द लिखा हुआ है वेद और तमिलनाडु में एक शब्द लिखा हुआ है तमिल। तो तमिल को याद करने के लिए कर लेते हैं तालीम। तालीम एक उर्दू शब्द है जिसका मतलब होता है शिक्षा। तो वेदों की क्या दी जाती है? शिक्षा दी जाती है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि वेदांतगल अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में, ठीक है। अब अगला पॉइंट है सिमलीपाल अभ्यारण्य जो कि उड़ीसा में स्थित है। तो उड़ीसा में अ के बाद शब्द लिखा हुआ है डीसा। डीसा को याद करने के लिए कर लेते हैं डिश। डिश एंटीना की बात हो रही है और सिमलीपाल में सिम शब्द की बात हो रही है। सिम जो कि मोबाइल में यूज किया जाता है और आपको पता है कि दोनों ही नेटवर्क पे वर्क करते हैं, क्योंकि डिश का भी एक नेटवर्क ही होता है। जब तक वह नेटवर्क नहीं पाता, यानी जब तक उसमें सिग्नल नहीं मिलता तब तक वह भी नहीं चलता। और सिम की भी ऐसी ही हालत है। तो आप दोनों को याद कर सकते हैं कि सिमलीपाल अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ओडिशा में, ठीक है। पलामू अभ्यारण्य जो कि झारखंड में स्थित है। मैं आपको बता दूं कि पलामू को बेतला भी बोलते हैं, ठीक है। तो पलामू में एक शब्द लिखा हुआ है प्ला, प्ला से कर लेते हैं प्लम्बर। और झारखंड में झरना शब्द छिपा हुआ है और आपको पता है कि जो झरना है वह पानी से संबंधित है और प्लम्बर क्या काम करते हैं, वो भी पानी की पाइपों से संबंधित काम करते हैं। तो आप ऐसे आसानी से याद कर सकते हैं कि पलामू अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? झारखंड में। और बेतला को याद करने के लिए आप कर सकते हैं तला को तालाब, ठीक है। लास्ट में तला शब्द लिखा हुआ है तो बा कर लीजिए तो तालाब हो जाएगा। और तालाब और झरना दोनों पानी से संबंधित हैं, तो आप ऐसे इसके दोनों नामों को याद कर सकते हैं। आसान है ना? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि बिहार में स्थित है। तो कैमूर में शब्द लिखा हुआ है मूर। मूर का मतलब क्या होता है? मस्तिष्क यानी सर होता है, ठीक है। और आपको पता है कि हार पहनने के लिए क्या किया जाता है? सर को नीचे किया जाता है, है ना। जब हार पहनाते हैं तो सर थोड़ा सा झुकाना पड़ता है। तो हार से बिहार और सर यानी मूर की बात हो रही है तो मूर से कैमूर। तो कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बिहार में। आसान है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हमारे सामने अगला पॉइंट है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, साथ ही साथ पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान और एक है अमानगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। ये तीनों कहाँ स्थित हैं? तो ये तीनों स्थित हैं उत्तर प्रदेश में। बहुत ही आसान है याद करना। अगर आप दुधवा में देखें तो शब्द लिखा हुआ है दूध यानी मिल्क, और मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताया था जो कि संबंधित थी प्रमुख उत्पादक और राज्य से संबंधित, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि दूध के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम है, उत्तर प्रदेश प्रथम है। तो दूध से दुधवा हो जाएगा और उत्तर प्रदेश प्रथम था तो यहाँ भी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, उत्तर प्रदेश में। अब आपको दो चीज़ें पता है कि जो दूध होता है वह वाइट भी होता है और पीला भी होता है, है ना। जो भैंस का दूध होता है वह सफ़ेद होता है जिसमें केसीन प्रोटीन पाया जाता है, और जो गाय का दूध होता है वो पीला होता है जिसमें कैरोटीन प्रोटीन पाया जाता है। तो यहाँ पर एक बात हो रही है पीले की, तो पीले से हो जाएगा पीलीभीत, और जो सफ़ेद है ना, तो सफ़ेद आपको पता है कि अमन का प्रतीक है, अमन मतलब शांति का प्रतीक होता है सफ़ेद। तो आप दोनों को ऐसे याद कर सकते हैं कि अमानगढ़ और कौन सा पीलीभीत और साथ ही साथ दुधवा, ये तीनों राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित हैं, उत्तर प्रदेश में। तो आपको याद हो गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है भद्रा अभ्यारण्य, जो कि कहाँ स्थित है, कर्नाटक में। साथ ही साथ एक है तुंगभद्रा अभ्यारण्य, ये भी कर्नाटक में स्थित है। तो दोनों में एक शब्द कॉमन है, वह है भद्रा, ठीक है। और कर्नाटक में एक शब्द लिखा हुआ है कर्ण। कर्ण किसके पात्र थे, आपको पता है कि महाभारत के पात्र थे, ठीक है। और जो तुभद्रा लिखा हुआ है तो तुभद्रा को याद करने के लिए कर लेते हैं सुभद्रा। मैं आपको बता दूं कि जो सुभद्रा थी वो भी महाभारत की ही एक पात्र थी। कौन थी? वो श्री कृष्ण की बहन थी और अर्जुन की पत्नी थी। और इतने में भी आप नहीं पहचान रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि जो अभिमन्यु थे उनके ही पुत्र थे, ठीक है, सुभद्रा के ही पुत्र थे। तो आप ऐसे आसानी से याद कर सकते हैं कि जो कर्ण हैं और जो सुभद्रा हैं, दोनों के दोनों महाभारत के ही एक पात्र हैं, ठीक है। तो सिंपल सा आप ऐसे याद कर सकते हैं कि भद्रा और तुंगभद्रा अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, कर्नाटक में। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है कौन सा, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, जो कि राजस्थान में स्थित है। तो वैसे तो ये सबको पता है कि कुंभलगढ़ कहाँ स्थित है, राजस्थान में। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जो कुंभलगढ़ का किला है वह विश्व का सबसे ज़्यादा चौड़ी दीवार वाला किला है। और अगर बात करें कि विश्व की जो सबसे ऊंची दीवार है उसमें कुंभलगढ़ का कौन सा स्थान है, तो दूसरा स्थान है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा। पहली कौन सी है, तो चीन की दीवार है, दूसरी कौन सी है, कुंभलगढ़ की है, ठीक है। और चौड़े में अगर बात करें तो कुंभलगढ़ की फर्स्ट है। तो नॉर्मली पता है, लेकिन जिसको नहीं पता तो याद करने के लिए मैं बता दूँ कि कुंभल में शब्द लिखा हुआ है एक, कु के बाद भल, तो भल को कर लेते हैं भाला, ठीक है, बड़ा भा और बड़ा ला कर लेते हैं। भाला कौन लेके चलते हैं, सैनिक चलते हैं। किसके सैनिक, राजा के सैनिक, तो राजा से राजस्थान। तो आप ऐसे सिंपल से याद कर सकते हैं कि कुंभलगढ़ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, राजस्थान में स्थित है। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है रणथंभौर अभ्यारण्य, यह भी राजस्थान में स्थित है। तो राजस्थान में राजा शब्द लिखा हुआ है और राजा जो होते थे, आपने देखा होगा कि राजा महाराजा के टाइम बहुत ज़्यादा युद्ध हुआ करते थे। अब युद्ध होंगे तो कहाँ होंगे, रणभूमि में होंगे, है ना। रणभूमि बोलते हैं युद्ध भूमि को। तो रण से क्या हो जाएगा, रणथंभौर। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि रणथंभौर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, राजस्थान में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हमारे सामने अगला पॉइंट है नल सरोवर अभ्यारण्य, यह स्थित है गुजरात में। तो यहाँ पर सरोवर शब्द लिखा हुआ है, ठीक है। सरोवर मतलब क्या होता है? तालाब होता है। तालाब की एक खासियत होती है, वह है कमल। तालाब में कमल खिलता है और कमल के फूल या फिर नॉर्मली कमल के फूल के तो नहीं बनते हैं, जिस चीज़ को मैं आपको बताऊंगा, गजरे की बात कर रहा हूँ, तो गजरे जो होते हैं वो कमल के फूल के तो नहीं बनते, लेकिन बनते फूल के ही हैं। तो आपको सिंपल सा फूल याद आएगा सरोवर से, सरोवर फूल, और फूल से क्या बनता है? गजरा बनता है। तो गजरा से गुजरात, ठीक है। तो आप ऐसे आसानी से याद कर सकते हैं कि नल सरोवर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? गुजरात में। अब अगला पॉइंट है गिर राष्ट्रीय उद्यान, यह भी गुजरात में स्थित है। तो गिर अर्थात किसी भी चीज़ के गिरने की बात हो रही है, फॉल होने की बात हो रही है। और गुजरात में शब्द लिखा हुआ है गुजरना। अच्छा, आपके पास कोई भी चीज़ हो, मान लीजिए आपके पास आपका मोबाइल है या फिर आपकी वॉच है, तो ये दोनों गिरेंगे कैसे? घर में तो गिरेंगे नहीं, क्योंकि घर में रखे रहते हैं तो गिरने की संभावना घर में नहीं होती। लेकिन आप जब कहीं से जा रहे होते हो या फिर ऐसा कहो कि आप जब किसी स्थान से गुजरते हो, तब आपकी चीज़ ज़्यादातर खो जाती है गिरने के कारण। तो गिरने से गिरी और गुजरने से गुजरात। तो गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? गुजरात में। तो इन दोनों को भी याद कर लिया हम लोगों ने, जो कि गुजरात के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान थे। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला पॉइंट है घाना पक्षी विहार, यह स्थित है राजस्थान में। तो घा को याद करने के लिए कर लेते हैं धा, और बड़ा घा बढ़ाना है तो छोटा धा छोटा ना कर लेते हैं तो हो जाएगा धन, ठीक है, धाना धन। और आपको पता है सबसे ज़्यादा धन किसके पास होता है? राजाओं के पास होता है। तो राजा से राजस्थान। तो घाना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? राजस्थान में, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और हमारे सामने अगला पॉइंट है बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। तो महाराष्ट्र में माँ के बाद शब्द लिखा हुआ है हारा, यानी हारने की बात हो रही है, और बोरीवली में शब्द लिखा हुआ है बरी बिल्ली, यानी बिल्ली कैसी है? बरी है। तो जाहिर सी बात है अगर बिल्ली बरी होगी तो इंसान उससे इतना जल्दी नहीं जीत पाएगा और शायद ही जीते, यानी संभावना उसकी ज़्यादा है हारने की। तो हारने से महाराष्ट्र। तो बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में, ठीक है। और हमारे सामने अगला पॉइंट है आबोहर अभ्यारण्य, जो कि पंजाब में स्थित है। याद करना है तो आबो में शब्द लिखा हुआ है आब, आब का मतलब क्या होता है? पानी होता है। अच्छा, पंजाब जो है वो भी पंच प्लस आब से मिलकर बना है, यानी पांच नदियों की भूमि बोला जाता है, ठीक है। और इसका अगर आप संधि विच्छेद करेंगे, गूगल में भी देखेंगे तो मिलेगा पंच जोड़ आब। तो आब से आप ऐसे याद रख सकते हैं सिंपल सा कि आबोहर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? पंजाब में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। अब हम लोग एमसीक्यू टेस्ट की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो इसका जवाब मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ये चीज़ें आपको याद हो चुकी हैं। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, पलामू राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है?
अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, कुंभलगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, भद्रा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट करके बताने हैं, ठीक है। और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी। साथ ही साथ इस वीडियो के मैंने दो पार्ट और अपलोड कर रखे हैं, तो आप उन वीडियो को भी देख लीजिएगा, जिससे कि आपको सभी जो राष्ट्रीय उद्यान है भारत के वह आसानी से याद हो जाएँ। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।